वेल्कम टू एक्जामिनेशन हब सो फ्रेंड्स कैसे आप सभी आयोप आप बहुती बेटर होंगे मस्त होंगे जप्रदस होंगे होंगे बहुती बहतरी इन सो फ्रेंड्स आप सब जानते हैं कि मैं आपको कंटीन्यू परपेशन करा रहे हूं इस पेशल सीटेट जिसमपर ए हमारा ही शेशन है और यहां पर आप देख भी पा रहे होंगे सीटेट दिसमबर एक्जाम धोजार चोबी सीडीप प्रिवीश एक्टीन्यू पेपर पेपर में छपने वाले सारे एमसी क्यूज ये बाई शिमानी सिंग मेरे दोवारा ही कंटीन्यू आपको इस शेशन जो ह है आपके सब्लेक्स की कन्टेन्यू हमने चला होएं इनकी प्रेशत भी बनी हुई है आपको इसी बेशिस पर आपको जो हे स्वारी प्रिश्ट को चेकर करके वीडियोग को देख ले ना है क्योंकि बहुत कंटी बैतरी परिशन हैं और हां साथ ही सारे साथ में बता दूं पार है ना स्क्रीन पर बहुत ही बहँते हैं सचे सलेल ओर ऩर में लिए को न Спर्पींट भाहрам जरिए जो फर्स कुर्षन रहे हैं जहीं के बहुत हैं इसन फ्रूर्षन कोंगती कि व्द्यारति पसंद की जानेवारी भाशा में पढ़ाया जाए उनकी सांस करती ज्ञान और अनुभों को अन देखा कर दिया जाए उनकी अपनी स्थाने भाशा में बनाएगे सेक्षिक शामकरियों को उपलब्द करवाया जाए या फिर विध्याले और उनके समुदाय के बीज सामाजिक दूरी कायम रखे जाए लेको अनुसूची जाती अनुसूची जाती देखो ST ST या फिर SE ST या फिर OBC कोई भी स्ट हो स्ट हो और बी सी हो या फिर यहां पर जो है जन्नल कोई भी किसी बी केटेगिर के स्टेंट्स हो उनकी समावेशन को सफल बनाने के लिए यह महत्तबुन कि क्या जो है कि राएज़ाए अब यहां पर अलम स्वाव्य चाहिए बात कि गई है तो इस तरह के विध्याद॥ क्या विद्ध आएगा just सफल बनाने के लिए एक टीचर्स को कया करणा होगा फिर कीज़वर्स के किस तरह के सुट्ट की क७ूंकि कि गुश्यूंट से लूग लूग होते हैं और जंगल मंगल में ने आजओ तो फीरी ओए आगे का मैं डू creation लेकिन बैक हम टाइम की बात करें तो वाइन रूवाथ किस लकी ने वर एक पड़ पौझ से उनकोail है तो पो च्व dudu UC之前 के जाने वाली भाशा है पर्मुक समु के जाने वाली देखो पर्मुक समु के जाने वाली भाशा अब हमने समु बनाई वाएं अब भृ सभी अलग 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 यहां बताएंगे और आ Morris यह सभी भाषाव को नहीं बतासकते हो ओ और ना ऐसे पोशिबल होगा उनके सांस्क्रति ज्ञान और अनुबहों और अगयों लिद्धी आया हैं जिस्ट चो आए डिरेओक जिस भी विद्याले में स्टी के बच्चे पढ़ने के लिए और जो उनका समुदाय जहां पर रहते हैं स्टी के बच्चे जहां पर रहते हैं अगर आप इन तरह के बच्चों को यहां पर विद्याले और समुदाय इन दोनों में क्या तुनला करेंगे कि भही तुम यहां पर अपनी इस्थान ये भाषा में बनाए गई शेक्षिक शामगरिय को उपलब्द करवाया जाए बिल्कुल देखो ST हो या फिर SCO विशी हो या फिर जर्नल हो कहीं किसी भी केटेगिरी के बच्चे हैं जिस भी केटेगिरी से हैं वो या फिर किसी भी महाद्यम से आये हैं या फ आपकेर सारी चीज़ें एक जो यहां पे बैक्ग्राउंट है कितना भी यहां पे आपका लो हो लेकिन हमें उसके ही थुरू पढ़ाना है अब बुढ़ाएं उसको हम इंपटेंस भी देगे और साथे साथ में उन बच्चों पर हम बहुत ध्यान प्रेट करेंगे और उनकी साथ में हम बिल्कुल पोजेटी वेवार करेंगे जिससे कि वो विद्याले में आकर ये फिल नहीं करें कि हम अनुसूचित जन जाती के जो है यहां पर बचे हैं तो इसलिए हमारे साथ में भेद भाव किया जा रहा है इस तरह का बिल्कुल आपको कुछ भी हां पर जो है अब डिसलेक्षय हम किसे कहते हैं डिसलेक्षय वो होता है जिसको पढ़ने में क्या होती है तुरूटी होती है क्या होती है पढ़ने में या फिर कुछ भी लिखा हुआ है उसको पढ़ने में क्या होती है तुरूटी होती है वो क्या है डिसलेक्षय हम पर होता है लंबी न वैनode Caro की मैंने लिखा हुआ है क्या पढ़ रहा है इसको इसको यहां पढ़ता है जब जूट के बड़े-बडे-बडे Centered तो इस तरह के जो शब्द होते हैं उन्हें गर बच्चा सही से नहीं पढ़ पाता है तो उसे हम क्या कहते हैं डिसलेक्षे विकार कहते हैं और बिल्कुल कि इसलिए किसी में भी हो जाता है देखो बाइदावे मैं आपको पढ़ाती रहती हूं कुछ वर्स ऐसा आजाता है कि मुझसे भी नहीं यहां पर बोला जाता है यानि कि मैं भी कन्फ्यूज हो जाती हूं तो देखो थोड़ा-थोड़ा क्या है वहां पर डिस्रेक्षे विकार हो जाता है बाइदावे जो इस तरह के बच्चे होते हैं उनको भई यहां पर देखो इन वो फिर भी नहीं पढ़ पाते हैं तो डिस्रेक्षे से गर्षित विध्यारती क्या है भई पढ़ने के लिए अनुच्चिक होते हैं यानकी सही से पढ़ ही नहीं पाते हैं चलो अब हम आगे बढ़ते ही नेक्स्ट देखो इसकी इंप्रिक्षिन है निम्लिकित में से दरस्टी बादित विध्यारतियों के समावेशन में कौन सा बादक बनता है रिकॉर्ड की गई श्रबी सामगरी ब्रेल लिपी वाली पुस्तके दरश्यात्मक शहाईक सामगरी के मोखिक वीवरण या फिर लिकितिया मुदिशामगरी क्या दरस्टी बादित विध्यारतिय की बाती गए द्रश्टी बाधि विध्यार्तियों के समावेशन में कौन सा बातभ्स है? यानि कि यहां पर negative आपको बताना, यहां पर पुछाए कौन सा जो एक option है जो कि द्रश्टी बाधि विध्यार्तियों को पढ़ने में या फिर उनके सफल समावेशन में यहां पर बादावत्पन कर सकता है अब देखो दुरस्टी बादित विध्यारती हम किसे कहते हैं बिलकुल पहले यह आपको समझना होगा वैसे में आपको बिश्ली बताया हुआ भी है कि दुरस्टी बादित विध्यारती होते हैं उन्हें हम किस तरह के स्टुटेंट्स होते हैं वो होते हैं जो कि आपको से सही से देखने ही पाते हैं क्या भई आपको से जो देखने ही पाते हैं जो यहां पर क्या होते हैं आपके दुरस्टी बादित होते हैं टीचर लोक्स जो होते हैं मैम्स होती हैं आप सब कैसे हो बहीं वो किसी को भी देख नहीं पाते हैं फिर जो लिखा हुआ है आप पढ़ा रहे हैं उसको भी नहीं देख पाते हैं तो पर स्ट ओप्शन ने रिकॉर्ड की गई श्रवय शाभगरी बिल्कुल यह तो सही बात है मानों की दरस्टी बादे थे अब देख पा रहा लेकिन कानों से तो अब बिश्ली वो सुनता है बचा कानों से वो बिल्कुल फिट है सुनने में से कोई तूरूटी नहीं है हाँ यहां पर दरस्टी बादित होते हैं जो देख नहीं पाते हैं वो ब्रेल लिपी के माधिम से संकेत के माधिम से अपने फिंगर्स की माधिम से संकेत के माधिम से वो पढ़ते हैं वो होते हैं ब्रेल लिपी तो यह ब्रेल लिपी दरस्टी बादित विध्यारतियों के लिए करने आप देखो दिख लेकिन सुन तो गल्कुल रहा है फिर क्या नहीं होगा लेक्षित या मुदित सामगरी देखो द्रश्ट इबादित बच्चा है और आप उसे सारी आप सामगरी लिखी हुई आप लेकि प्रोवैड कर आ आपने श्यांपट पर लिख दिया या फिर कहीं पर भी कुछ भी या फिर आप साहरे चीज़े उसे जो है लिखकर यही बता रहे हैं अब भाई लिखा हुआ वह कैसे देख पाएगा जब वो बच्छा देख ही नहीं सकता तो यह क्या होगा गलत होगा अब गलत होगा तो यह यह रोंग होगा अब यह रोंग होगा तो यहीं क्या बनेगा बादग बनेगा इसलिए यह ऊप्षण यहां पर क्या होगा बिल्कुल क्रेक्ट जो है उप्षण हो जाएगा स्क्रीन पर आगे ने अच्सट्रीक्रिशन आपके सामने आच चुका है निमन लिखित में से क्य तो इन में से क्या ध्याना भाव एवं अति से किरीता विकार से संबन्दी थे, वो है आपका यहाँ पे ADHz के, ये जो है ना, ये है आपका क्या ADHD? क्या है ADSD की बात हैं पर की गई ध्यान अबाव एवं अती शेकरियता विकार ADSD जिसे हम कहते हैं तो इस तरह कि जो बच्चे होते हैं वो देखो किस टाइप्स के होते हैं उच्वधानब्दी नहीं रखते हैं नीबनस्तरी क्रिया शिलता नहीं वह सुनने के लिए विसादी दहरे नहीं वह तो सही तरीके से किसी की बात को अदेखोने पुरोग ब्लेश सुन बहते हैं करते हैंकेस होते कर जाते हैं नो कि देखो दो-चार बंदे हैं कि विज़रों कि रिक्स में उसका सबेखने मीच हरब किसे घ्राइप के बूं चेहें छाथ इस तरीक मोपने मुल फ्रेमें किसके हैं फंदी नहीं होता वो होते हैं द्रड आवेक शेलता तो इस केटेगरी में आएंगे तो आईओप आप समझ भी गए होंगे देखो मेने सिंपली भाषन बताया और हाँ ये किसी को भी हो सकता है और ये बच्चपन से ही स्टार्ट हो जाता है पर्तिबाशारी बच्चों की एक परमुख पर्तिबाशारी बच्ची हम किसे कहते हैं वह होते हैं जिसका IQ लेवल 140 परस होता है जो God gifted students होते हैं जो कि बहुत परिपक होते हैं अगर हमने उनके सामने कुछ भी questions रखी ना तो या फिर कुछ भी problems रखी तो उसे solve करने के परती बहुत ही क्या होते हैं इंच्छक होते हैं और साथी साथ में अगर में यहां पर बताऊं इतनी बेटर होता है ना कि बस हम क्या ही बात करें बहुत ही घजब टाइप्स के वो जो ही श्रेंट्स होते हैं सो यहां फिर देखो रचनात्मकता की कमी थोड़ा है ना उती उनके अदर भलकी भरपूर मातरा में पूरी कटूरता के साथ में बरी रती है मानों कि आपने कुछ भी क्वेक्शेंग पूटब क्या तो उसे हर एक जो है बिनल बिन तरीके से हर एक डिरेक्शन्स के थुरूल शौर्फ करने की क्या करते हैं कोशिश करते हैं तो बाइजाबे ये तुईंहां पे नहीं होगा बादित शंप्रिक्षन कोशर होता है क्या वो शंप्रिक्षन करते हुए बादित होते हैं नहीं नहीं इस तरह के बच्चे तो संप्रिक्षन करने में बहुत ही महाहिर होते हैं और मानों की अगला जो बंदा है उसकी बाद भी समझाते हैं कर लेते हैं कि हां यह क्या चाहता है या फिर क्या इसके मिन में चल रहा है दूसरे के विचारों को नकल करने कि नहीं नहीं दूसरे के विचारों को कभी नकल नहीं करते बलकि दूसरे के विचारों को विप्रित हो करके उस चीज को अलग डेरेक्शन दे देते हैं और अलग यह अनुभव यहां पर निकालते हैं नहीं तो सही क्या होगा बिल्कुल उचस्तर की बोधिक शम्ता होती है अब उनका IQ लेवल 140 पलस है तो उचस्तर की बोधिक नहीं और गीष्णता होई की नहीं होई आप बहुती बैटर होते हैं God-gifted जिसको हम God-Gifted याईनि कि जिसने इश्वर ने कोई उपहार दिया है जैसे कि यह बहुत ही अलग से होते हैं जैसे आपके आईश होते है आइस बनते हैं UPSC, PCS यह वगरा वगरा बहुती हार्ड वाली पड़ाई जो करते हैं वो एक जो है इस तरह के ही स्ट्रेंड्स होते हैं क्योंकि उनका एकुलेबर तो गजब का होता है जिसे ही विज्ञानिक होता है खोज करते हैं तो बहुत माइंड हैं बरपूर मात्रा मे मैंडेड है तह और बहुती बहतरीन सा क्विशन है अभी कथन है और तर्क है देखो अभी कथन और तर्क पहलें अभी कथन को पढ़ते हैं एक शिक्षक को विशेवस्तू को पढ़ाने के लिए उसे शंबन्द से एवं संगटी तरीकी से प्रसुत करना चाहिए को एक टीचर से जब विशे वस्तु को पढ़ा रहे हैं तो उसे संबत एवं संगटी तरीके से मानू कि हम यहां पर 1, 2, 5 या फिर 6, 2, 8 वाले स्टुडेंट्स को गर हम यहां पर पढ़ा रहे हैं तो उसे के माध्यम से हमें पढ़ाना चाहिए अगर हम 1st class वालों को पढ़ा रहे हैं तो हमें उसे के माध्यम से उसे के according वो topics सुने कराने चाहिए 2nd class वालों को 3rd, 4, 5 जितने भी हमें जिस भी कर्टेगरी के क्या ही students है तो यहां पर बात की गए कि एक शिक्षक को विश्यवस्तु को पढ़ाने के लिए उसे संभन देवन संगतिन तरीके उसे पढ़ाना चाहिए जो इक एक points है उसे बिल्कुल उससे ही related होकर के और उसे के basis पर होकर के पढ़ाना चाहिए नहीं कि अब यहां पर लिखा हुआ तो कुछ और है लिकिन आप पढ़ा कुछ और रहे हैं या फिर वो बच्चे तो किसी और category के हैं और आप उन्हें यहां पर किसी और category की topics वालों की हम five class वालों को पढ़ाना चाहते हैं लेकिन आप five वाले class वालों को जो है eight वाले topics पढ़ा रहे है eight class वाले तो यह possible नहीं होगा एक teachers को महीं पढ़ाना चाहिए जो कि उसके लिए पुशी बलो और बिल्कुँ यहीं तो बात के गई है उसी तरीके से उसी डंग से प्रस्तूत करना चाहिए तरक है कि सीखना एक निश्किरी पर के नहीं भाई यहीं वर्स क्या देद्या गलत देखो सीखना एक निश्किरी पर किर्या नहीं यह बलकि क्या होता यहां पे से ती है लेकिन इसका आपको याद रहे ना मेरि अमानी तो याद रहे कि इस तरब से इस अदुब की किस तरह से एंफ़ पते हैं किस महादम से और अब ही मैं आप को सारे टेगवर्स को रहाँ आज है लेत्क जो तो इसलिए तर्क तो गलत हो गया, अब A सही आर गलत है, तो यहां पर शी ओप्शन समय लगाना है, और जो ही ओप्शन पर ध्यान ने देना है, क्योंकि A तो correct है, लेकिन आर क्या है, गलत है, आगे देखो next, next जो question है, वो है संग्यान से related और बहुत ही बहतरीन सा question है, संग्यान के समकारिन से धानतों के according, इस मर्ती, संग्यान वे इस मर्ती के बारे में आपको बताने हैं, इस मर्ती वो ही आपकी memory, जो कि आप अपने minds में fit करते ही हर एक data को, इस में सारे चीज़े field हैं आपकी, वो पड़ाय से related है, या फिर आपके घर परिवार से, आपके निर्मान करने में शक्षम लेकिन विवेशना करने में अक्षम है गलत है निर्मान विवेशना करने दोनों में शक्षम है विवेशना करने में तो शक्षम है पर निर्मान करने में अक्षम है ने तु निर्मान कर सकते हैं नहीं विवेशना कर सकते हैं दोनों में अक्षम है बलकि संग्यान के समकाने से धानतों के अनुसारी समर्ती जो है क्या है निर्माड इवन विवेशना करने दोनों में क्या है सक्षम में बिलकुल बताइए जो हमारी समर्ती मैमोरी है क्या वो हमारे लिए क्या होगी अक्षम होगी नहीं ना अब मेमोरी हमारी जो भी मेमोर्य है जो भी हमारे अंदर जिन्ने भी data है EVERY यह अब हम उसी के पूर ऐयानद पर ही तो dependent होकर के आगे के चीज़ों को पढ़ते हैं अब यह थोड़ा ही ना होता है कि हमने जो भी चीज हमने सेख्ई याय पढ़ी वो सारी वेस्ट जा wait क्या जाएगी वो सारी ऐसे ही wait देखो मैं अपको एक बार यह टोपिक्स पढ़ा रही थी कि हम थोड़ा क्या होया कुछ इस्टुएंट्स भूल जाते हैं कि हां नहीं नहीं वह पढ़ा रहे थी हम पर शेश्रा वस्ता कि उसमें ना वह जो जीन प्याजे वाली श्टोरी थी तो उसमें आपको पढ़ा रहे थी हमापे शेश्रा वस्ता कि स्टेज में उसमें पॉइंट आया हुआ था आपका उसमें पढ़ा रहे थी कि मानो की हमने बच्चे को टी क्या करती बना कि दिखाएं तो जो उसका बेक यहां पे नोलिज होती है जो उसके पूर्व ग्यान वारी नोलिज होती है कि मैंने पहले टी बनाया तो उसको भूल जाता है तो एक यहां पर फ्रेंड्स ने मैसेज किया था मुझे कि मैं यहां पर छोड़े बच्चे ही नहीं हम भी बोल जाते हैं बिल्कुल अबिशली यह तो होता ही है देखो मानों कि हमने जो भी टोपिक्स पढ़ा और फिर जो हम नेक्स टोपिक्स पढ़ते हैं हम वह बेक वाला टोपिक्स तो बोल जाते हैं तो मुझे उसकी बात काफी जो है अच्छी लगी मुझे हांसे भी आई उसने बोला कि मैम छोड़े बच्चे ही नहीं बड़े बच्चे भी बोल जाते हैं बिल्कुल लक्सर यह होता है चलिए थोड़ा वाई हसी में जागवना चाहिए तो संग्यार के समकाली सिधान तो क्या नुसारी समर्थी क्या है ठीक है तो यहां पर जो है बी ओप्शन्स आपका राइट होगा निर्माण इमन वीचना करने दोनों में शक्षा में वह जो ह सार्तियों दुवारा ज्यान के निर्माण को बढ़ावा देने के लिए एक विध्यालियों को प्रवादियों को बढ़ावा देना चाहिए बाल के नित प्रिक्षा केंदी शिक्षत पार्थे बुस्तर बिल्कुल सभी क्यों को कट करेना और क्यामी ने बताया हुआ है अग को हम किसमें रखते हैं केंद में रखते हैं और बालक के अंदर में होता है सो उशी के डिरेक्शन से हमें सारी चीजें यहां पर उने प्रोवाइड करानी होती है समझें चलो वह थी सिंपल कुशन्स था आगे नेक्स्ट निम्र लिखित में से अधी गम देशा निर्देशों के लिए कौन सा सार्भंवी कभी कल्प का हिशान नहीं है जो नहीं है ना हो बताना है सैभागता के बहुपिषादन § बहुविध शाधन देखो आप शहयों के तरीके से शाधन उपलब करा रहें बैटर होगा लेकिन क्या नहीं हो सकता इससा बहुविध बहुविध हिस्प शेबी ओक्षन देखो बहुआ बताइए क्या आप अपने अपनी कक्षा में आप बत्चों में बहँ बहुद राम है सोइनले से नहीं पड़ती हैं, गेता आची है है वगरे बेस के हैंसे तोलजरा करें, यह फिर आप करांब बच्शों में अ माघ तूम लट्रपी है हो सपक्था है तुम व क्रेंसे मित्काइब करने हे तुम लड़की हो तुम घ्रहे के साथ में करते हैं वो क्या है अक्षा गलत यहां पर शिद्र होगा तो उसलिए इस तरह से आपको यहां पे बच्चे के साथ में नहीं करना है बाइता वे हमें बेद्भाव के बहुवी तरीके नहीं अपनाने हैं बेद्भाव नहीं करना है अभी बादा ही पूछाए कि क्य नहीं हो सकता इसका है साथ तो यह बिद्भाव के बहुवी तरीके यहीं हमें नहीं प्लाना महानों कि आप अपनी क्लास में 40 बच्चें 30 बच्चें यह तुम्हें हैं टॉप करना है श्याम से जो है तुम्हें ज्यादा माख्ष लाने हैं इस तरह से अपने ही आगे निक्स्ट नेमली कितमे से किसे के दुआरा समश्य शमधान को बढ़ावा दिया जा सकता है समश्य समधान प्रोब्लम शॉल्बिग यहां पर है अनुरूपात्मक चिंतन है कार्यात्मक इस्थिर्ता है पर कि देखो पड़ती किर्याओं का समुच्य है अभी सारी चिंत समनुरूपात्मक चिंतन बिल्कुHA यहां पर आपका समा लोचनात्मक सिंतन भी हम इसको क्याते हैं और अगर हम बात खरें रचनात्मक यह भी आपकी इसमें आती है मौलिकता सब इसमें आती हैं Ūन तरीकिसे चीज को सेखने के कोशिच करते और वो भी thinking के बेस पर, चिंतन के बेस पर, तरक भी तरक के बेस पर, तो वो चीजे तो जादा क्या होगी, better होगी, तो बस हमें जो better होगा न, वही हमें यहाँ पर possible करना है, वही बच्चों को कराना है, तो समझे शमदान, अगर मानों कि हमारे सामने कोई भी समझे है, तो हम उसे सिर्फ और सिर्फ एक ही basis पर इस्ति रहके नहीं कर सकते हैं, बलकि हमें अलगला category में जाकर कि उस questions का answers खोज ना है, समझे, चलो next, और next जो question है, यहीं भी आपका अभी कतन और तरक वाला question है, आपर चलो देखते हैं, विध्याली आने से पोरू छोटे बच्चों में अपने परिवेस की समझ बनाने के सह सिधान मौजुद होते हैं, बिलकुल सही बात है, जो भी students जब इस class में उसने admissions लिया, प्री नर्शरी जो भी है, यहां पर जिस भी class में उसमें admissions लिया, तो बच्चे विध्याली आने से पोर्व जो है, अपनी परिवेस की समझ बना के ही तो आते हैं, तो हमें उसे importance देनी चाहिए, सही बात है, इस परकार की समझ पूरी तरह से एतार्किक हैं, और इसकी अंदेही करनी चाहिए, क्या बच्चा जब अपनी घर से आता है, और वो जो भी experience अपना लेके आता है, क्या teachers होने के नाते हो, उसके सभी experience को अंदेहा क करेंगे, आप उसे कहेंगे कि आप इस तरह की language यूज मत करो यहां पे, आप इस तरह का वेवहार नहीं करो, जो आपने घर पे करते हैं, बिल्कुल यहां पर silent रहो, ऐसे रहो, यह रहो, वो रहो, तो यह सब क्या है, गलत है, क्या है, गलत है, जब कि वो क्या है, तार की को हो जाएगा, चलो भाई, समय आपको आ गया होगा, इतना कोई hard questions नहीं था, चलो, अब यहां पर questions जो है, आपका भावना और संग्यान के बारे में, भावनाओं के बारे में, निम्निकित में से कौन सा कतन सही नहीं है, अब देखो, जो सही कतन नहीं है, वो बताना है, भावनाओं कोशलों को परकम्मित करने वाले सुचना को प्रभावित करती है, बावातों विकास परिवेशे कारकों से प्रभावित होती है, बिल्कुल सही बात है, भावनाओं अधिगन के लिए अभी प्रेणा को भी प्रभावित करती है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन भावनाए और संग्याद दोनों पनिया अपनिया पहें दूसरे से सक्षाउत नहीं है अलग नहीं जày क्या है संबंदित है इसलिए यहाँ पर क्या होगा गलत होगा अब यहां पर देखो यह जो जो है बिल्कुए मैंने सही तरीके से लिखा हुआ है भावनाएंबे जो भी हमारी मोसंस है जो भी संग्याने ग्याने नोलेज एक दूसरे से क्या है रिलेटेड है अब हमारी मान सोरी अगर हमारे मन में कोई चीज उत्पनी नहीं होगी तो फिर बताइए हम कैसे किस पर हम किस चीज़ पर बेसिस होकर हम आगे सीखने की कोशिश करेंगे तो उसलिए दोनों चीज़े अपने आप में सवतंत्र नहीं है और हमसे क्यूशन निगेटिव उचाता नेक्स देख सोरी फ्रेंड्स एक होती है आपकी आंत्री अभी प्रेंड़ना और यहीं पर एक होती है आपकी बाहिये भी प्रेंड़ना जो आंत्री अभी प्रेंड़ना होती है वो तो आपके खुद की होती है बस एक पॉइंट समझ लो और जो बाहिये अभी प्रेंड़ना होती है वो इसेंपल नहीं है अंतिक अभी प्रेड़ना वह होती है जब हम अपनी मन से कुछ करना चाहते हैं अब यह पर हम सीटेट की बात लेते हैं देखो मेरा खुद का मन था तभी तो मैंने यावे सीटेट का जो है क्या फॉर्म फिल किया अब सीटेट मुझे करने से पहले मैंने प सबस्कcomb के चीटेट लेकिन हमें हिंता करना होता है अ हमारे मन में हमारी रूची है रूची है मेरी क्या है मेरे जिग्ःासा है मेरे अंदर क्याय क्या है मुझे सीटेट कॉलिफाइए करना है और उसमें बैठना है ऐस पस्ता के लिए चाहत मेरी चाहत है स्पस्त है मुझे कि हां मुझे टेचर्स बनना है इसलिए सीटेट कौलिफाई करना ही होगा लेकिन पुरुषकार पाने के लिए प्रयास करना क्या आप क्या आप यहां पी अपनी फ्रेंड्स को खुष करने के लिए फिर अपनी ममी पापा को घुष करने के लिए सीटेट बी है आपको ऑंपर कुछ फंक्षन हो रहे हैं और उस जो है फंक्षन्स में आपको ट्रोफी जो है वगयरा पुरुसकार वगयरा मिलते हैं तो उस पर आप यहां पर प्रोग्राम कर रहे हैं कि बरी डांसिंग का यह फिर आप चुटकले वगयरा कुछ भी है न उस सीखना अधिक परभावी होता है जब ही सीखना अधिक परभावी कब होता है विशे वस्तु को वास्ति जीवन के नुभों के साथ जोड़ा जाए देखो या पी पढ़न सामगी बहुत ही जटी लैमूर्त हो या फिर एस सम्मद रूप से टुकड़ा टुकड़ों में पढ़ बलकि विशे वस्तु को वास्ति जीवन के नुभों के साथ जोड़ा बिल्खुल अब देखो जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूं मैं खुद आपकी रेल लाइफ से जोड़के ही आपका टार्गेट के सीटेट क्वालफे करना तो उसे के बेसिस के माधिम से मैं आपको एक् एक अनुकूल समर्थी तो सीखने का वातावन बनाने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए विध्यारतियों के बीच सहयों को बढ़ावा देना चाहिए विध्यारतियों से बेहद कम अपेक्षाय रखनी चाहिए महारत उनमुक परती पुष्टी देने से बचना चाह चाहिए या फिर उन्हें प्रतिपुष्टी देने से बचना चाहिए या फिर उनसे बहुत कम अपेक्षा रखनी नहीं बलकि विध्यारतियों के भी सहयोग को बढ़ावा देना चाहिए बिल्कुल यह पोजेटिव टैग वर्ड्स है देखो अपेक्षा उनसे कम करो चाहिए बच्चे को जिससे जही तरीके से बचा सीखने के अगरुशर हो और रुषय बढ़ाव भी यह हमारे 15 ही क्योशन थे और अब आप हमें जो है यह बताईए कि आपको जो है यह शर्षन कैसा लगा यह पर और यह बहुती बहतरी शर्षन था आपका स्पेसल सेड़े प्रिविश्र क्विशन पेपर पेपर मॉन टू दोनों की एग्जाम के लिए काफी बहतरी शर्षन था और आपको समझ जाए कि नहीं आया और कितना च्छा आपको लगा या फी नहीं लगा जो भी आपका बैसेज है तो आप मुझे बता सकते हैं और अब यहां पर कुछ क बूटी या फिर कुछ भी अवर्स गलत हुए हो तो बिलकुल हम माफी चाहते हैं और अब हम मिलते हैं नेक्स ट्रीव शेशन में और तब तक के लिए सो थैंक्स हो रोशी कि पिस्टरी और बाबाई टेक क्यार